इंडिया में सब 4 मीटर SUV सेगमेंट विछले कुछ सालों में बहुत जादा प्रोग्रेस किया है उसकी सासात यहां पर बहुत सारी गाड़ियां अलग-अलग मैनुफेक्चरर्स ने लॉंच की है और उनको उतना जादा पसंद भी किया जाता है अभी हाली में जो गाड़ी ल हिंड़ी एक्स्टर माइक्रो एस्यूवी एक सेंस ओफ थ्रिल प्रोवाइड करती है कम्प्लीटली अपने एक्स्टीर डिजाइन से और इंटीर डिजाइन से और जैसे कि इसको सोचा जारा था कि यह कैसपर बेस्ट डिजाइन होगा यह उससे कहीं ज्यादा बहतर बलकिय और मस्कुलर लगती है देखने में इस गाड़ी को इसके कॉंप्टीशन से जो की टाटा पंच मारूती फ्रॉंक्स रैनो काईगर और निसान मेगनाइट है उससे सेट अपार्ट करता है इसके सेग्मेंट फर्च फीचर्स जो की इसके अंदर हिंड़ी ने डाले हैं अभी पेरामेट्रिक ग्रेल एच शेप्ड सिगनेचर लेडी डियारल्स और प्रोजेक्टर हेड्लम्स यहां पर आपको फ्लोटिंग रूफ डिजाइन भी देखने को मिलेगा जो की वैकल की अपील में एड होता है और यहां पर आपको ब्रिस टाइप रूफ रेल्स भी देखन को और एन्हेंस करते हैं ब्लैक डाउट आपको ए और बी पिलस देखने को मिलेंगे और उसके साथ साथ स्कॉाइड ओफ वी लाचिस देखने को मिलेंगे डायमंड कट अलोई वील्स के साथ में जिससे गाड़ी को एक रगेड और स्पॉल्टी स्टैंस जो है वो मिल जाता में विलेबिल होगी और जो वेरियंट्स आपके डिवाइड के अगे हैं 15 उप्शन में बेजड डिफरेंट इंजन एंड ट्रांसमिशन और यहां पर कस्टमर्स को 6 मोनो टोन और 3 डूल टोन एक्स्टीर कलर उप्शन भी देखने को मिल जाएंगे अगर हम एक्स्टर के के सिस्टम डिजिटल इंस्ट्रूमेंट पैनल मल्टी फंक्शन स्टेरिंग वील और आटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आ जाता है अपने कॉंप्टीशन से इस गाडी में एक एक्स्टर बैनिफिट आपको देखने को मिलता है वो है इसका इलेक्रिक संरूफ जो की वाइस जिसमें कि आप वाइस कमांड जैसे ओपन संरूफ या फिर आई वांट तो सीदे स्काई कहकर इसको कंट्रोल कर सकते हैं उसकी अलावा और सेगमेंट फर्स फीचर जो आपको यहां पर देखने को मिलेगा वो होगा डूल कैमरा डैश कैम जो की आपका फ्रंट और रियर कै कि बात करें तो इसमें आपको दो इंजन ओप्शन देखने को मिलेंगे जिसमें कि आपका पहला आजाएगा 1.2 लीटर कापा पैट्रोल इंजन जो की एटवंटी फ्यूल पर चलने के लिए के लिए और दूसरा आजाएगा सेम 1.2 लीटर बाइफ्यूल कापा पैट्रोल जो की आपका CNG के साथ भी कमपैटिबल है नेचरली एस्पेरेटेड इंजन आपका 1.2 लीटर वैन्यू और और ग्रेंड आइटन नियॉस में हमें अल्रेडी देखने को मिलता है जो की 83 बहपी की पावर और 113.8 न्यूटन मीटर का पीक टॉक जनरेट करता है ये इंजन 5-speed manual transmission और 5-speed EMT के साथ में देखने को मिलेगा as per your driving preference आने वाले टाइम में दोस्तों देखना ही होगा 10 जुलाई को कि ये गाड़ी क्या कुछ हमारे लिए लेकर आती है और क्या इसके prices वगरा रहते हैं आप हैं EM cars पर everymate cars जहांपर की आपको provide की जाती है automotive related all sorts of information सबसे पहले और उसके साथ साथ में अपना Maruti Suzuki France Delta plus AGS और Royal Enfield Meteor 350 का ownership experience भी आपके साथ time to time share करता रहता हूं Thank you so much for watching the video, bye bye take care of yourself and remember always drive safe झाल करेंड़ी आता हैं